तो जैसे आप अपने स्कूल को और अपने स्टडी सेशंस को मैनेज करके एक शेड्यूल बनाओगे तो आपके पास डेफिनेटली उसी शेड्यूल के अकॉर्डिंग अगर आप चलोगे ना तो डेफिनेटली आपके पास एक्स्ट्रा टाइम बचेगा। किनको पहचानो? हॉटस्पॉट टॉपिक्स को। हॉटस्पॉट टॉपिक्स का मतलब होता है ऐसे टॉपिक्स जो हर साल रिपीट होते हैं, उनसे क्वेश्चन जरूर बनते हैं। आपने एक टॉपिक स्पेसिफिक पढ़ा, उसी एक टॉपिक के क्वेश्चन सॉल्व करिए। ये नहीं कि पूरा एक चैप्टर खत्म हो जाएगा तब मैं क्वेश्चन सॉल्व करूंगा, या पूरी यूनिट मेरी खत्म हो जाएगी तब मैं क्वेश्चंस प्रैक्टिस करूंगा। और यहीं पे सारे के सारे NEET एस्पिरेंट्स। हे स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सब? I hope so बहुत अच्छे होंगे आप और आपकी पढ़ाई और लाइफ भी I hope so काफी अमेजिंग चल रही होगी। मैं हूं आपकी अपनी Khushboo ma'am, biology master teacher at Vedantu. तो आज मेरा स्पेसिफिक ये मेरे प्यारे से NEET एस्पिरेंट्स के लिए होने वाला है कि कौन से ऐसे पांच बेस्ट प्रैक्टिकल एक्चुअली तरीके हैं जिनसे आप सच में अपने NEET के पूरे syllabus को इलेवेंथ में कंप्लीट कर सकते हो, जिससे आपकी बैकलॉग्स नहीं आएंगी और ट्वेल्थ में जाकर के आपको इतना बर्डन नहीं फेस करना पड़ेगा कि आपको इलेवेंथ भी पढ़नी है अच्छे से और आपको ट्वेल्थ भी पढ़नी है और NEET के लिए भी प्रिपेयर करना है। लेट मी टेल you, बहुत सारे बच्चे यहीं पे एक चीज गड़बड़ करते हैं कि भाई इलेवेंथ को नेग्लेक्ट करते हैं और सोचते हैं कि भाई इलेवेंथ का इतना वेटेज नहीं है, इलेवेंथ को हम बाद में कवर करेंगे। और यही रीजन होता है उनके बैकलॉग्स का, जहां पे ट्वेल्थ में उन्हें इलेवेंथ का syllabus रिवाइज करना होता है, लेकिन वहां ट्वेल्थ में जाकर के वो ट्वेल्थ तो पढ़ ही रहे होते हैं, साथ में इलेवेंथ भी पढ़ रहे होते हैं, और यहीं से स्टार्ट होता है स्ट्रेस। और यही स्ट्रेस कहीं ना कहीं आपका डाउनफॉल होता है, आपके NEET की जर्नी के लिए सबसे बड़ा एक डाउनफॉल हो सकता है यही एक बैकलॉग्स। तो आज कैसे ये सारी प्रॉब्लम्स को हटा करके आप अपने पांच बेस्ट प्रैक्टिकल तरीकों से NEET का syllabus कवर कर सकते हैं, आज मैं वही बताऊंगी आपको। चलो तो let's begin our session without wasting much more time. Here you go with the very first thing कि भाई हमेशा आपसे टीचर जो होती हैं, they all are experienced in their own particular field. वो हमेशा आपको एक ही सजेशन देती हैं, वो चाहे मैं हूं या कोई भी एजुकेटर हो, कि make a structured study plan. उस स्ट्रक्चर्ड स्टडी प्लान से आप हौच-पौच नहीं करोगे, वो गधे की रेस वाली दौड़ नहीं लगाओगे कि समझ में नहीं आ रहा, ये भी पढ़ना, ये भी पढ़ना, ये भी पढ़ लूँ, वो भी पढ़ लूँ, और at the end of the day में आपको यही फील होता है कि मैंने तो कुछ ठीक से पढ़ा ही नहीं, स्टिल इतना कुछ पढ़ने के बाद भी। तो जैसे आप अपने स्कूल को और अपने स्टडी सेशंस को मैनेज करके एक शेड्यूल बनाओगे तो आपके पास डेफिनेटली उसी शेड्यूल के अकॉर्डिंग अगर आप चलोगे ना तो डेफिनेटली आपके पास एक्स्ट्रा टाइम बचेगा। भाई हम सबके पास चौबीस घंटा होता है, वो एक्स्ट्रा टाइम में आप क्या कर सकते हो, you can go with the self study.
भाई अब सेल्फ स्टडी नहीं करोगे NEET में तो कब करोगे? सेल्फ स्टडी करते टाइम पे रिवीजन करोगे या क्वेश्चंस प्रैक्टिस करोगे, अपनी मिस्टेक्स को रिव्यू करोगे। तो यही रीजन होता है कि आपके टीचर्स आपको एक स्ट्रक्चर्ड स्टडी प्लान बनाने के लिए बोलते हैं। उस टाइम टेबल में टाइम अलॉट करो कि फिजिक्स को आपको कितना टाइम देना है, केमिस्ट्री को कितना टाइम देना है और बायो को आपको कितना टाइम देना है। टॉपिक्स प्रायोरिटाइज करो भाई। देखो इतना सारा syllabus है, उस syllabus में से हॉटस्पॉट टॉपिक्स को पहचानो। किनको पहचानो? हॉटस्पॉट टॉपिक्स को। हॉटस्पॉट टॉपिक्स का मतलब होता है ऐसे टॉपिक्स जो हर साल रिपीट होते हैं, उनसे क्वेश्चन जरूर बनते हैं। बट that doesn't mean कि आप बाकी सारे टॉपिक्स को इग्नोर कर दोगे, बाकी सारे टॉपिक्स भी आपको पढ़ने हैं, लेकिन आपको उन प्रायोरिटाइज करना है उन टॉपिक्स को जो हॉटस्पॉट टॉपिक हैं। आपके सारे एजुकेटर्स, इवन मैं भी आपको बताती रहती हूँ कि क्लास इलेवेंथ के कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं और क्लास और NEET के लिए आपके क्लास इलेवेंथ के कौन कौन से टॉपिक्स इंपॉर्टेंट है। सबसे पहला स्टडी शेड्यूल बनाना है डेली बेसिस पे, उसी को फॉलो करके आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो को स्पेसिफिक टाइम अलॉट करना है, जिसमें आप वीक हो उसको थोड़ा ज्यादा टाइम दो, कोई इशू नहीं है। और NEET के syllabus को पहचानो, उन हाईलाइटेड टॉपिक्स पे फोकस करो जो आपके एजुकेटर्स हमेशा आपको बोलते हैं। Next and the foremost thing, use quality study material. भाई quality study material is the one of the most important thing in every NEET aspirant's journey. हर एक NEET एस्पिरेंट की जर्नी में ये सबसे बड़ा रोल प्ले करता है। जैसे कि हम सब जानते हैं, बायो की मैं अगर बात करूं तो पूरा का पूरा पेपर आपका एनसीईआरटी बेस्ड आता है, और अगर आप बिना किसी वीडियो लेक्चर देखे या बिना अपने खुद के नोट्स को रिवाइज किए एनसीईआरटी बुक को पढ़नोगे ना, आई एम डैम श्योर, मैं गारंटी देती हूँ आपको कि आपको एक वर्ड नहीं समझ में आएगा एनसीईआरटी का, क्योंकि इतनी अनस्ट्रक्चर्ड है। बहुत इंपॉर्टेंट है आपकी एनसीईआरटी, लेकिन जो चीज जिस जगह पे होनी चाहिए उस जगह पे नहीं है, बहुत ही अनस्ट्रक्चर्ड तरीके से उसमें प्रेजेंट है चीजें, आता उसी में से ही क्वेश्चन है। लेकिन अनटिल एंड अनलेस आपने वीडियो लेक्चर्स देख करके या जहां पे भी आप पढ़ रहे हो, मेरे से पढ़ रहे हो, वो देखे बिना अगर आपने पढ़ाई करी तो एनसीईआरटी तो क्या कोई बुक आप डिसिफर नहीं कर पाओगे। और एनसीईआरटी के लिए सबसे अच्छी बुक आपकी आज मैं आपको बताने वाली हूँ वही रहेगी जिसको आप यूज करके स्पेसिफिकली एनसीईआरटी को डिसिफर कर सकते हो, वो है NEET की तत्वा बुक्स। आपकी मैम भी वही बुक्स यूज करती हैं आपके नोट्स बनाने के लिए, आपको पढ़ाने के लिए क्लास इलेवेंथ में। अगर आपको वो तत्वा बुक्स खरीदनी है तो बस आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है, आप सेशन के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहां पे आपका यहाँ पे अवेलेबल है best books for class eleventh and twelfth NEET Tatva. इस लिंक पे जैसे ही आप क्लिक करोगे आपको ये बुक का पूरा आ, मिल जाएगा। आपकी ये बुक्स आपको इलेवेंथ की स्पेसिफिक खरीदनी है, इलेवेंथ की भी अलग बुक्स अवेलेबल है, इलेवेंथ ट्वेल्थ दोनों की खरीदनी है तो दोनों का सेट अवेलेबल है। और देख सकते हो आपकी पांच रिव्यू है। आप बस यहाँ आपसे बाय इट नाउ करोगे और जैसे ही आपने बाय इट नाउ किया, आप मेरे कूपन कोड के साथ that is के बी प्रो के साथ ये बुक्स आपकी थ्री थ्री डबल नाइन की हो जाएंगी। आप आराम से इस डिस्काउंटेड कोड के साथ इसे खरीद सकते हो। तो भाई इसी बुक्स के साथ आपकी एनसीईआरटी डिसिफर करना बहुत आपके लिए इजी हो जाएगा। यही रेफरेंस बुक्स के अंदर आपके बुक्स के अंदर आपका अचीवर सेक्शन अवेलेबल है, जहां पे आपके एक्स्ट्रा क्वेश्चंस अवेलेबल हैं। उसी एक बुक में आपके NEET के प्रीवियस ईयर पीवाईक्यूज अवेलेबल हैं। हर एक टॉपिक से related topic wise questions available हैं जो आप आराम से प्रैक्टिस कर सकते हो। इवन डिटेल्स भी अवेलेबल हैं, वो भी स्ट्रक्चर्ड फॉर्मेट में कि इस टॉपिक के बाद आपको ये टॉपिक पढ़ना है, ये टॉपिक के बाद ये पढ़ना है। तो हाँ, बुक्स एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं आपकी इस NEET NEET की जर्नी में। तो हाँ, एनसीईआरटी तो इंपॉर्टेंट है, उसको फोकस में रखना है, लेकिन साथ साथ में आप ये वाली reference books that is your NEET Tatva books prefer कर सकते हो। नो डाउट बहुत अच्छी बुक्स हैं आपकी, ठीक है। नेक्स्ट आपके लिए रहेगी एक छोटी सी advice, mock test paper practice करना। अब ये तो बेसिक सी चीज है, सब करते हैं, लेकिन गलती बच्चे यहाँ पे ये करते हैं कि मेरा मानना है कि मैं एक पूरी यूनिट खत्म कर दूंगा तब क्वेश्चंस प्रैक्टिस करूंगा। ऐसे क्वेश्चंस प्रैक्टिस नहीं होते हैं। आपने एक टॉपिक स्पेसिफिक पढ़ा, उसी एक टॉपिक के क्वेश्चन सॉल्व करिए। ये नहीं कि पूरा एक चैप्टर खत्म हो जाएगा तब मैं क्वेश्चन सॉल्व करूंगा, या पूरी यूनिट मेरी खत्म हो जाएगी तब मैं क्वेश्चंस प्रैक्टिस करूंगा। और यहीं पे सारे के सारे NEET एस्पिरेंट्स गलती करते हैं। क्यों वो बच्चे हैं जो आपके 720 में से 720 मार्क्स लेकर के आते हैं, या 700 में से 20 में से 718 या उनके 620 से ऊपर नंबर आते हैं, क्योंकि वो यही ट्रिक फॉलो करते हैं जो आप नहीं करते। और यही रीजन होता है कि इतने सारे स्टूडेंट्स में से सिर्फ वन परसेंट बच्चे आपके इतने अच्छे NEET के कॉलेजेस में, इतने अच्छे एमबीबीएस एम्स जैसे कॉलेजेस में एडमिशन ले पाते हैं। तो बस ये गलती आपको नहीं करनी है। कोई टॉपिक खत्म हो रहा है, उस टॉपिक के स्पेसिफिक क्वेश्चंस प्रैक्टिस करिए। उन क्वेश्चन से आपको आइडिया लगेगा कि क्या सच में आपको ये पर्टिकुलर टॉपिक समझ में आया है कि नहीं आया है। समझे कि नहीं? ये गलती नहीं करनी है। इसी से ही आप अपनी परफॉर्मेंस को रेगुलर टेस्टिंग से एनालाइज कर सकते हैं, ठीक है। एंड नेक्स्ट आ जाता है एक्टिव रिवीजन टेक्निक। मैं और हर एक एजुकेटर आपको सिर्फ एक चीज बोलता है कि इतना सारा कंटेंट है बायो के अंदर, फिजिक्स के अंदर, केमिस्ट्री के अंदर, तीनों को मिला करके देखो, ऑब्वियस सी बात है बायो सबसे ज्यादा मार्क्स वेटेज रखती है NEET में, लेकिन बिना फिजिक्स और केमिस्ट्री को पास हुए तो ओवरऑल नंबर आपके अच्छे नहीं आ सकते ना। तो फोकस तो हमें तीनों सब्जेक्ट पे करना है और उसका सबसे बेस्ट टेक्निक होता है डेली बेसिस पे आप रिविजन कर रहे हो, जो कोचिंग में पढ़ करके आ रहे हो, जो मेरे से पढ़ रहे हो, जो नोट्स बनाए हैं, जितना हो सकता है उनको लिख करके प्रैक्टिस करो, जितना हो सकता है उनको रिवाइज करो। रिविजन करोगे माइंड में छपी रहेंगी वो चीजें। रिविजन करने के साथ साथ आप किसी को पढ़ा सकते हो जो आपने पर्टिकुलर चीज पढ़ी है। देखो, पढ़ाने से सबसे बेस्ट तरीका और कोई नहीं होता लर्न करने का। आप किसी अपने फ्रेंड को पढ़ा दो, एक ग्रुप स्टडी कर लो सबके साथ जिसमें आप एक दूसरे को टॉपिक एक्सचेंज करके समझा रहे हो, रिविजन कर रहे हो।
क्योंकि अगर आपने अपने स्केड्यूल में ये रिवीजन नहीं किया ना, आप जितनी भी मेहनत कर लो, जितने क्वेश्चन पेपर लगा लो, जितने बुक्स पढ़ लो, नहीं होने वाला कुछ भी। इतना सारा कंटेंट है कि ब्रेन उसको आ, सोच समझ नहीं पाएगा और ब्रेन उसको रिटेन ही नहीं कर पाएगा आपका। तो भाई जब रिटेन नहीं होगा तो क्वेश्चन कैसे सॉल्व करोगे, कुछ नहीं होगा, ठन ठन गोपाल हो जाएगा। तो क्या करना है, अपने शेड्यूल में आपको एक घंटा या आधा घंटा ही मैक्स टू मैक्स रिविजन के लिए जरूर देना है। स्पेसिफिक हर एक सब्जेक्ट के लिए रिविजन का टाइम दो। नहीं पूरे दिन दे पा रहे हो तो सैटरडे संडे अपना सिर्फ और सिर्फ रिविजन का दिन रखो। उस दिन आपने पूरे हफ्ते में जितना सब कुछ पढ़ा है उससे रिलेटेड क्वेश्चन प्रैक्टिस कर रहे हो, मॉक टेस्ट पेपर लगा रहे हो, रिविजन कर रहे हो, लिख लिख करके प्रैक्टिस कर रहे हो। बेटा अभी आपके पास बहुत सुनहरा मौका है। एक बार ये NEET क्वालिफाई हो गया ना और आपने वो एमबीबीएस में एंट्री ले ली, उसके बाद तो भाई आप खुद समझ सकते हो कि आपका ड्रीम कम ट्रू हो जाएगा और उससे ज्यादा प्राउड की बात आपके लिए और आपके पेरेंट्स के लिए और कोई नहीं होने वाली है, ये आप खुद समझ सकते हो। And last and the very important thing, that is focus on your conceptual understanding. Focus, focus, focus किसके ऊपर? टॉपिक समझने के ऊपर, टॉपिक रटने के ऊपर नहीं। अब आप जिस क्लास में हो ना, क्लास इलेवेंथ में, वहां पे रट करके चीजें आप नहीं निकाल सकते हो, रट करके चीजें यहाँ पे नहीं निकाल सकते हो। फिर से सुन लो, इसीलिए कॉन्सेप्ट पे फोकस करो, समझने की कोशिश करो कि जो पर्टिकुलर कॉन्सेप्ट आपने पढ़ा है वो आपकी डे टू डे लाइफ में कैसे अप्लाई हो रहा है, तभी आप चीजों को सॉल्व कर पाओगे, तभी आप क्वेश्चंस को सॉल्व कर पाओगे। और लास्ट में मेरे सारे प्यारे NEET एस्पिरेंट्स के लिए, इवन हर एक बच्चे के लिए मेरे पास सिर्फ एक एडवाइस रहेगी, वो ये है कि बस खुद की हेल्थ का बहुत ध्यान रखना, बैलेंस डाइट फॉलो करना, क्योंकि बच्चे इतना ज्यादा मगन हो जाते हैं पढ़ते पढ़ते कि अपना खाना पीना सोना और हेल्थ बिल्कुल डिस्ट्रॉय कर लेते हैं। And let me tell you, health होगी तभी पढ़ पाओगे, बीमार होकर के पढ़ाई होगी ना दिमाग लगेगा ना बॉडी आपको सपोर्ट कर पाएगी। तो अपनी हेल्थ का भी प्रॉपर ध्यान रखो, टाइम से सो, टाइम से खाओ, जितना हो सकता है फ्रूट्स और हेल्दी चीजें खाओ, ये नहीं कि जंक फूड खा रहे हो बाहर जा करके। ये सच में एक बोनस टिप है और बहुत इंपॉर्टेंट टिप है, क्योंकि यहीं भी बच्चे अक्सर गलती करते हैं क्योंकि वो इग्नोर कर देते हैं अपनी हेल्थ को। हेल्थ ठीक रहेगी, सब कुछ क्लियर कर पाओगे, अदरवाइज जो सपना देखा है ना वो आधे में ही छोड़ना पड़ेगा। और ये मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से बता रही हूँ, लिटरली ट्वेल्थ के बाद आपकी अपनी मैम को जॉइंडिस के साथ साथ टाइफॉइड भी हुआ था। I was bed ridden for three months. वो तीन महीने में पूरे कंटिन्यूअसली बेड रिडन पे थी, मेरे दोनों हाथों में we go लगा हुआ था। सोचो मैं इतनी पतली हो गई थी, मतलब I was thirty five K G at that time जब मुझे जॉइंडिस और टाइफॉइड हुआ था, और जिसकी वजह से मुझे अपने सारे सपने छोड़ने पड़े।
लेकिन फिर भी गॉड के अच्छे प्लान्स थे, मैं आपको यहाँ पे पढ़ा रही हूँ, NEET एस्पिरेंट्स को एक मोटिवेशन दे रही हूँ, बट आपको ये गलती नहीं करनी है, इसीलिए अपनी डाइट पे, अपनी हेल्थ पे बहुत फोकस रखना, ठीक है। चलो तो जाते जाते बस आप लोगों को एक और इन्फॉर्मेशन देती जाऊंगी, वो है Periodic Test Series। आप सबके पीरियोडिक टेस्ट ऑनगोइंग है, तो क्लास 11th के हर एक बच्चे के लिए, वो चाहे फिजिक्स का बच्चा हो, केमिस्ट्री हो, बायो हो, मैथ्स हो या इकोनॉमिक्स हो, सबके लिए आपका Vedantu free periodic test series लेकर के आया है, जिसको आप आराम से डाउनलोड कर सकते हो, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। भाई यहाँ पे कोई पैसे का पेमेंट आपको नहीं करना है। जैसे ही आप सेशन पे क्लिक करोगे आपको यहाँ पे दिखेगा download free PDF of class 11 periodic test। इस पीरियोडिक टेस्ट के लिंक पे क्लिक करना और ये खुल जाएगी आपकी पीडीएफ, जिसमें आप खुद देख सकते हो ये सब चीजें फ्री हैं। फिजिक्स के 5 टेस्ट पेपर, केमिस्ट्री के 5 टेस्ट पेपर, बायो के 5, मैथ्स के 5, इकोनॉमिक्स के 5 एंड इवन इंग्लिश के भी 5 टेस्ट पेपर आपके पास अवेलेबल हैं, जो आप प्रैक्टिस कर सकते हो। पीरियोडिक टेस्ट खत्म भी हो गए हैं, फिर भी आपके मिड टर्म एग्जाम के लिए ये काफी इंपॉर्टेंट होंगे, तो मिस मत करना, इसे डाउनलोड करना। और जाते जाते बस एक चीज करनी है आपको, दैट इज टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना है, ताकि जब भी सेशंस आए आपको उसका अपडेट मिल जाए। और इवन अगर आपको मुझे पर्सनली रीच आउट करना है कोई भी क्वेरी के लिए, तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे अप्रोच कर सकते हैं। तो बस मेरे प्यारे सारे से बच्चे जाते जाते सेशन को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अब हम फिर मिलेंगे चलते चलते ऐसे ही प्यारे से सेशन के साथ, ऐसे ही मेरे प्यारे बच्चों के। चलो तो जाते जाते बस लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर देना। Bye guys and take care.